हेलो एवरिवन दिस इस रिटू टोड़े वी आर गोइंग तो चप्टर नमबर एट आपके पास फिफ्ट कोस्टिन में क्या गिवन है इफ सेकेंट 4A इस इक्वल तो कोसेकेंट A माइनस 20 डिगरी वेर A इस अक्यूट अंगल आपके पास A क्या दे रख है? अक्यूट अंगल, find the value of A हमने ये कोस्टिन सेम वैसे हैं, जैसे हमने थर्ड कोस्टिन किया था सेम वैसे हैं, बस 2A की जगह यहां पर 4A है जो भी आपके पास गिवन है, पहले वही लिख लेते हैं सेकेंट A is equal to, कोसेकेंट A minus 20 degree, equation number 1 और आपके पास गिवन क्या है, एंगल 4A is equal to acute angle दे रख है अगर ये acute angle है, तो आप इसको लिख सकते हो सेकेंट 4A is equal to, कोसेकेंट 90 degree minus 4A इसको लिख सकते हो 2 by 1 and 2, अब 1 and 2 को अगर compare करोंगे, by 1 and 2 V है अगर आप 1 and 2 को compare करोंगे, आपके पास क्या आएगा, कोसेकेंट A minus 20 degree is equal to, कोसेकेंट angle 90 minus 4A अब किसी भी टिगनोमेटी रेशोंस की value उस angle पे equal कब होती है, अगर angle equal हो इसका मतलब, आप ये लिख सकते हैं, इन दोनों के angle क्या हो जाएंगे, equal अब इसको small out कर लो, ये इदर आ जाएगा, 4A हो जाएगा, ये जाके उदर चला जाएगा 90 plus 20, 4, 5A, 110, A is equal to 110 degree by 5, 2, 2 degree means आपके पास A की value कितनी आई, A की value कितनी आई, आपके पास 22 degree हमने ऐसा question किया था, question number 3, same वैसा ही है, आपने करना क्या है, जो भी आपके पास equation given है जैसी ये था, हमने सबसे पहले वह ले लिया, इन्होंने बोल दिया कि 4A तो acute angle है, हम ये condition लेख सकते हैं यहां से इन दोनों को compare कर लिया, इन दोनों को compare करने के पास हमारे पास value कितनी आई, ये, हमने यहां से ये और ये दोनों क्या कर लिया, अगर दो question number 6 करते हैं, question number 6 में क्या given है, आपके पास क्या given है question number 6 में, if A, B, C and C are interior angle of a triangle, एक triangle है आपके पास, suppose ये कोई triangle है, ओके, इसके interior angle, A, B, C, तीन angle बन रहे हैं, interior angle, और आपको ये show out करने हैं, कि sin B plus C, angle ये एक ये, और ये equals A by 2, ये दोनों क्या हैं, equal, अगर आपके पास कोई, एक triangle है, we know that, sum of, sum of, angle of a triangle, एक triangle के, अगर angle का sum देखें, वो किसके एको लोगता है, is, is equal, is 180 होता है, sum of angle of a triangle, एक triangle के, जितने भी angle का, अगर हम sum करेंगे, वो किसके एको लोगता है, इसके एकोल होता है, 180 के, अब आप, angle A plus angle B plus angle C is equal to, किसके आएगा आपके पास, 180 डिगरी के, ये ये आना चाहिए, आप आप इसका half-half कर सकते हो, एंगल A plus angle B plus angle C by 2 is equal to, half कर दो, एंगल A by 2 plus angle B plus angle C by 2 is equal to, 90 डिगरी, इसको उधर ले जाएंगे, एंगल B plus angle C by 2 is equal to, 90 डिगरी, माइनस एंगल A by 2, बोस साइन, साइन अपलाई कर दो, हमने क्या कर दिया, हमने ये लिख दिया, साइन C, अगर angle equal है, तो, टिग्नोमेटरी, अगर angle, जैसे हमने यहां पे गया था, अगर ratios की value equal है, तो angle B equal होगे, अगर वो angle equal है, तो ratios की value B equal होगी, ऐसे ही हम यहां करेंगे, अगर angle equal है, तो ratios की value भी तो equally होगी, 90 minus angle 2A दोनो ratios की value equal होनी चाहिए अगर इन दोनों यहां से इन दोनों की value equal होनी चाहिए यहां से sin angle B plus angle C by 2 यहां पे हम sin 90 minus angle A 90 में से किसी angle को minus करके हमारे पास वो angle किसके को लाता है cause cause A by B लिख सकते हैं angle B angle 2 cause angle A by 2 क्योंकि हमें पता है cause A is equal to किसके को लाता है sin 90 minus A यही होता है ओके यही हमने prove कराना था एक बार फिर देख लेते हैं हमने क्या किया है हमारे पास जो भी एक triangle है उनने का है एक interior angle किसी भी triangle के अगर हो तो ABC हो तो हमारे पास यह condition हमने क्या किया हमने इसकी एक triangle ले लिए हमें पता है जो triangle के अंदर के जो angles होते हैं उन सब कसम किसके इकुल होता है 180 180 कर लिया उसको half कर लिया half करने के बाद हमारे पास यह इसको उदर ले जाएंगे और हमें एक चीज और पता थी कि किसी अगर angle इकुल है तो अगर हम सेम ही कोई ratio टिगनोमेटर रेशो अपलाई कर रहे हैं तो उनकी value भी क्या होएगी इकुल ही आएगी वहाँ से हमने इसकी value लिख दी बट यह तो किसके equal होता है यह equal किसके होता है cause angle a by 2 चला जाएगा means हमारे पास जो भी इन्होंने कहा था है angle b plus c by 2 is equal to cause a by 2 यह हमने prove करा रहा था जो हमने prove करा चुके हैं ओके I hope आपके समझ में आया होगा अब इसका ही हम जो last question है वो भी इसी में discuss कर लेते हैं हमारे पास क्या given है express sign 67 degree plus को 75 degree in a term of trigonometric ratios of angle between 0 and 15 जैसा हमारा इस exercise का example given था same वैसा ही है आपके पास यह value है आपको इसमें express करने है इसको 0 और 45 की degree में इसके बीच में हो अनकी value आप sign 67 degree को change कर सकते हो cos इसका complimentary देखो क्या आएगा 90 minus आप इसको ऐसे लिख सकते हो 67 degree ओके इसको लिख सकते हो cos 23 degree यह आएगा 90 में से 67 minus करेंगे तो आपके पास फ़ली कहेगी 23 degree ऐसी है आपको 75 को भी change कर लो sign 90 minus 75 अब देखो क्या value क्या है आपके पास sign 25 degree अब यह दो values both value 0 less than 23 इनके बीच में ही लाई करती है यह भी सी के बीच में लाई करती है 25 इन दोनों के बीच में ही 0 और 45 में जो इनों ने कहा था हूँ हमें मिल चुकी है value sin 67 degree plus cos 75 degree is equal to value पुट कर दो cos 23 degree plus sin 25 degree क्या दिया था इनोंने इनोंने एक equation दी थी 67 degree plus cos 75 degree इनोंने एक हमें यह एक equation दे रखिया इनोंने कहा था है इन जो trigonometric ratios है इसको change करो जहाँ पे angle किस के बीच में हो 0 और 45 0 और 45 के बीच में नहीं है हमने क्या क्या इनके complementary angle देख लिए कॉम्प्लिमेंटरी एंगल पे इनके ratios चेक आउट कर दिये इसका कोज का कॉम्प्लिमेंटरी एंगल पे ratio क्या बना रहा है cos 23 sign का sorry sign 67 का cos 23 cos 75 का sign 25 हमने वहाँ पे इसकी value पर देख देख ओके यह हमारे 8.3 का last question था okay next में हम करेंगे 8.4 का intro part आज के लेट नहीं thank you